हेलो फ्रेंड्स सो वेलकम टू मैं चैनल एएएसबी अचीवर्स स्टडी पॉइंट सो इस चैनल में आपको 12 के कैमिस्ट्री और बाइलोजी के टोपिक्स के बारे में बताऊंगा जो कि आपके बोर्ड के एक्जाम में हेल्प करेंगे बहुत जादा तो पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूं और गैनिक पार्ट ऑफ केमिस्ट्री जिसका फर्स चैप्टर है एलो एलकेंज और एलो एरेंज तो इस चैप्टर को भी मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है फर्स्ट पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि हम जर्नल इंट्रोडक्शन क्लासिफिकेशन नोमनक्लेचर और प्रिपरेशन और सेकिंड पार्ट में मैं फिजिकल प्रोपर्टी और केमिकल प्रोपर्टी दोस्तों जो यह चैप्टर है सब बोलेंगे कि यह बेसिक चैप्टर है और यह नहीं आया तो आपकी पूरी और गैनिक बेस्ट है तो दोस्तों विन अपना वक्त जाये करें लेट्स बिकेट आर वीडियो फ्रेंट्स हमारे चैप्टर है हेलो एलकेंड़ और एरेंड और एरेंड से बैंजाइल these are used as solvent for non-polar compounds, these are used as medicines such as chloramphysynol, typhide, fluoroquinone, posth malaria. So, this was our general introduction, which is our main topic starter, classification. Now, classification is divided in three parts. First, on the basis of number of halogen groups. So, in this case, halogen group or aryl group, if we have one halogen group attached, then we call mono-halogen or mono-halogen. If we have two halogen groups attached, then dihalo-halogen and dihalo-harogen. And if we have three attached, then trihalo-halogen and trihalo-harogen. So, our next classification is compounds containing sp3-c3. This is the halogen group. What does halogen group mean? The halogen group is the same as sp3-c3. So, we have three parts divided into this. What is halogen group? Alkyl halides, benzyl halides, and allylic halides. So, what does halogen group mean? The halogen group which is the same as carbon, which is the same as halogen group. The halogen group will attach to the halogen group. So, if we have a halogen group, it will be fombs primary. If we have two halogen groups attached, then we will be secondary. If we have three halogen groups attached, then we will have tertiary. So, what are the halogen groups of halogen group? एक्षेहे जिस कार्बन के साथ था जैव अगर बेंजीन के साथ एक हैं तो हम कोभी यहे कार्बन के साथ कारबन आपका थना है तो इसको अंगला भी ञारव्रव मिंद्धxis को b इसका क्या मतलब है जो यह X है जो हैलोजन गुरूप है वो जिस कार्बन से टैच होगा वो SP2 हाइबिडाइज होगा अब इसको भी हमने फर्दर दो क्लासिफिकेशन करें एक विनायलिक हैलाइड जिसमें क्या है जो यह हैलोजन गुरूप है वो जो कार्बन के साथ अटैच होगा SP2 हाइबिडाइज है और इसके बाद हम इसको में अलकाइल गुरूप में कंसीडर करते हैं और दूसरा है अराइलिक हैलाइड मतलब की जो हैलोजन गुरूप हो डिरेक्टली बेंजीन के साथ अटैच है तो इसको हम अराइल हैलाइड हैंगे और जो हमको पता ही है कि जो यह कार्बन है जिसे अट है चाहिए SP2 आइबिडाइज है तो दोस्तों यहां पर हमारी क्लास्टिकेशन कंप्लीट होती है और नेक्स्ट हमारे टोपिक आता है नो फ्रेंट्स अब बार्यातिन नोमनक्लेचर की तो ज डोस्तों कि अगर पर डबल वोंड यह ट्रिपल वोंड इन या आइन गुरूप है यह और यह गरूप नहीं है तो हम प्रेफर करेंगे हलोजन ग्रूप और जो अमारी काउंटिंग स्टार्ट वह हैलोचन गूरूप जहां पर वहाँ से स्टार्ट होगई जैसे कि अब इस वाले में देखो कोई डबल घूंड कोई अलकॉछली गूरूप नहीं को ली आडी This नहीं तो numbering हम यह से स्टाट करेंगे ये फर्स्ट करों सेकिंड gd three तो इसका आयूपिक नेम क्या होगा one Bromo प्र्वय्य और सब्सक्श्थ्य अब यह डोगर यहां परेफरेंश ब्रस्थं करें है तो मैंने बताया है तो refund दोबल बाउंट होगा तो प्रेफरेंस डबल बाउंट गाज़न गाजहें तो नम्बरी यह स्टार्ट होगी तो यह फिस्ट कर्पन सेकेंड और धर तो इसको कहेंगे इसको क्यांज़न तो इसको वर्न तू डाई ब्रोमो डेंग यह था हमारा बात है दोस्तों नेचर ओफ लिए गुरुप न है। जो यह कारबन है हमको पता है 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 हेलोजन से लेसद यहें जिसके वादे से जो इसके इलेक्टरों स्पेर में इलेक्टरों होंगे उसको यहें हेलोजन ग्रूप अपनी तरफ आट्टरफ अठेक तरह जिसके वज़े से जो कार्बन हो जलाव बांट बांटीज को लिए बॉठ आ के या यह बहु दब दागा तो दोस्तो इस वीडियो के लाष्चर डोयव दॉपील जो कि simply अलकाइल गुरूप मतों कि अलकाइल को प्रिपेर कर सकता है एरेंज क्यों निक कर सकते क्योंकि देखो एरेंज में जैसे बैंजीन है बैंजीन के साथ अगर ओएच गुरूप जुड़ा है तो यहां पर रेजोनेंस के कारण यहां पर डबल पार्चल डबल बोंड आ तो इसको हम एलो एलकेंस प्रिपेर करते हैं तो पैहला है कि जब हलूप के अंदर हम स्वीड प्लस जडेड दू डाल देते हैं और इस रेजन और गुडय गहते हैं और हमको रेचल क्लोरो अलकेंस मिल जापता है ऐसी ही अगर हम एलकोल के अंदर N-A-B-R प्लस H2SO4 H2SO4 है ओक्सिटाइजिंग एजेंटाइजिस जो की N-A-B-R को पहले H-B-R में कनवर्ट कर देता है फिर H-B-R से H-B-R ROH के साथ रियक्ट करता है H2O और R-B-R हमको प्रिपेर करके देता है ऐसी अगर P-X5 यहाँ पे X-C-L और B-R है और हमको यहाँ पे R-X मिल जाता है और साथ में H3PO3 मिलता है ऐसी R-R एलकोल के अंदर हम रेड फोस्फोरस और X2 यहाँ पे ब्रोमीन या आयोडिन डालेंगे तो हमको हेलो एलकेन मिल जाएगा ऐसी जो यह मैथड है R-SOCl2 यह हमारा बेस्ट मैथड है यह वाला हमारा बेस्ट मैथड है इसको बेस्ट मैथड क्यों का है क्योंकि जो यह इसके जो प्रोडक्ट है SO2, HCL यह इसके पेबल गैस है जो कि फिर जिसकी वज़े से हमको Pure Alcan हेलो एलकेन मिलता है तो नेक्स्ट है तो अब जो हमने उपर पड़ा था आरओ एने बी आर तो यहां पर हम सिर्फ ब्रोमी का ही इस्तमाल करके करते हैं इसका क्या रिजन है मैंने बताया था कि है तो यह पहले इसको ऑक्सिडाइज करतेगा तो हम यहां पर यहां पर यूज ना करके यह सिर्फ और कर यूज करते हैं जो कि एक माइल्ड ऑक्सिडाइजिंग है जैंट और जिसके वजह से हमों को हाइडो एलकेन मिलता है अब आता है हाइडो कार्बन स्केर से तो पहला है फ्री रेडिकल हेलोजीनेशन जिसमें यह हाइडो कार्बन है उसके अंदर हमने एक् विएड अब कर देंगे तो हमको एक हो गा प्राइमरी मिलेगा और आता है इलेक्टरीन को शेके ना प्रजरद को डालते हैं एक एक और्थो हसेड रेम और जिसमें मेजर पैरावाला होता है तो इस वाले मेथिटर से हम दोनों को서 क्या सकते हैं एलोय तो मेनली जो हईनो के लिए होता है है सेंट में भी येक्षन जिसमें आम जो डाइड़ोन्योंसोल्ट होता है इसको को विए क्या कहते हैं डाइजोनियम सोल्ट डाइजोनियम सोल्ट में अगर हम सी यू टू डालते हैं तो हमको यहां पे हमारा हलो एरेन मिल जाता है जो कि यहां पे एक सम डिनोट के देंग लिए क्लोरीन और ग्रोमीन से साथ ही अगर हमको आयोडीन के लिए प्रिपेर करना आयोडी आयोडो बेंजीन बनाना एक तो हम यहां पे डैजोनियम शोल्ट के अंदर के आई डाल जांगे ऐसी दूसरा होता है कंवते हैं गटरमें रियक्शन जिसके अंदर जो हमारा दैजोनियम सोल्ट के अंदर हम स्यूय एक्स डालते हैं और याद रखना दोस्तों सैंट्समेर के अंदर की ट्रो एक्स डालते हो एक दिलता है तो एक जो hydrogen group होता है वो किसी एक carbon के साथ अजहाता है तो जिसके जिसके के एक carbon destroy बन जाता है और फिर जो हमारा hydrogen group होता है यह इधर आज और आज़ाता है तो इसमें हमारा जो अब देखो यहां पर दो preference हो शकते है hydrogen group यहां पर इसके हैं ऐसे हर case में हो गया तो यहां पर हमारा किowa BACK पी जैसे कि एहां पर बात तो जैसे की अब मैं की बात करता हूं कि अब देखो दोस्तों इसकी वाद करते हैं और यहां पे डालते हैं तो हमारा मेजर थोगा वा रोड़ा कि समस्मा कार्आपर बनता वर हम को पता है कि प्राइमरी कर्भोटाइन से जादerving से जाधर सेकेंडी कर्भोटाइन है's तो अगर पहले एच और हमारा पहला पहले क्या जुड़ेगा या एच जूड़ेगा तो फिर पहले हमारा जब हाइड्रोजन ग्रूप अगर इधर जूड़ेगा इस वाले कारवन के जूड़ेगा तो यह वाला कारवोकर्टाइन होगा जो की सेकंडे होगा फिर यहां पर आइडे जूडेगा तो जिसके हुझे से यह मेजर प्रोड़क् और यह हमको major product as a major product मिलेगा क्योंकि यह secondary carbocatine से मिलके बना है और साथ में अगर यह hydrogen group इधर attach होता है इस वाले पे secondary पे तो फिर यह carbocatine बनता है और वो primary carbocatine होता है वो जादा stable नहीं होता है as compared to secondary carbocatine जिसकी वज़े से वो minor group मिलता हमको as a minor product मिलता सो दूसरा है addition addition reaction addition में क्या हम BR2 डाते CCL4 के अंदर और हमको di halogen group मिल जाता है फिट लास्ट है this halogen exchange और यह दोस्तो जैसे मैंने आपको बता है यह naming reaction है इस वाले चैप्टर में चार पांच naming reaction है जाई है सेंड्स में reaction होगी गटर में reaction होगी अब हम यह दो पढ़ेंगे फ्लिंकल स्टन और स्वार्ट तो दोस्तों इन दोनों को याद करने का मेरा एक तरीका है सहए आपको ही पसंद है अब देखो स्वार्ट से याद रखके हम है आप याद रखा है कि हम जो ही है रिप्लेस होके हमको रिखोडक्ट मिलेगा वह small हेलोजन गरूप हो को स्मोल क्या होता है फ्लोरीन तो स्वार्ट से च्वार्ट से श्मोल एसी याद रख लेंगे तो आर एक सह है आर एक अंदर हम एज़िए डाल देंगे तो हमको आर एफ मिल जाएगा और यहां पर जो एक्स है वो बी आर हो सकता है क्लोरीन मतलब कि फ्लोरीन से बड़ा होना अच्छी है अब एक स्मॉल होगे तो दूसरा तो अपने आपे की बड़े वाल आएगा तो आर एक्स के अंदर एन याई मतलब कि यहां पर आयोडीन तो ऐसी हाद रखो स्मॉल क्या होता है फ्लोरीन तो स्वार्ड किसके लिए हो गया फ्लोरीन की प्रिप्रेशन के लिए फ्लिंकल्स्ट फ्लोरीन तो है प्रेंट्स यहां पर हमारा इस वीडियो का फ़ेश्ट पार्ट है और सेकिंड पार्ट जिसमें फिजिकल प्रोपरिट्टी और केमिकल प्रोपर्टीज के बारे में अब डिश्ट्स करेंगे वह मैं जल्दी आपके लिए लेक्या हुगा दोस्तों जल्दी से जल्दी वीडियो के बार हम पता चलता रहे और जो यहां पर यह बेल आइकन इसको क्लिक कर देता कि आपको मेरी नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिलती रहे तो थैंक्क यू यूटूबर्स पर वाचिंग मैं वीडियो